दोस्तों, अगर आपके पास टाइम है तो इस वीडियो पे अगर क्लिक किए हैं तो पूरा देखना, इस वीडियो को आधा मत देखना है तो आपका ही लॉस जाएगा। अगर आपके संग debit card fraud, credit card fraud या आपके संग bank account fraud, wrong account में पैसे चले जाना, जॉब के नाम पे फ्रॉड, कोई आपको धमकी दे रहा है आपकी बहन बेटी को, ऐसी कोई प्रॉब्लम है तो कैसे आप साइबर पोर्टल से जाके कंप्लेन कर सकते हैं, लाइव एकदम करके बताएंगे। क्योंकि एक लोग के संग फ्रॉड हुआ छत्तीस हजार रुपये का, बेचारी बहुत गरीब थी, बहुत बुरा लगा मुझे, जॉब देने के नाम पे फ्रॉड हो गया, छत्तीस हजार रुपया अकाउंट से गायब हो गया। कैसे हो गया वो आपको मालूम पड़ेगा बहुत जल्दी। पहले मैं आपको आज तरीका बताने वाला हूं, सारे सारे प्रॉब्लम के समाधान इस वीडियो में आपको मिलेंगे। तो क्लिक किया है तो पूरा देखना, अगर देखने का वीडियो का मन नहीं है तो स्किप कर देना, बट अगर देखना तो पूरा देखना। चलिए ले चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पे और आपको मोबाइल से सब कुछ एकदम डिटेल्स में करके दिखाने वाले हैं। चलिए ले चलते हैं और वीडियो को लाइक करके जरूर सपोर्ट कर देना।
तो जैसे आप ओटीपी सबमिट कर देंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पे दोस्तों आपको टाइटल देना है आपका, जैसे आप क्या हैं, आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप मिस्टर मिसेस क्या हैं वो आपको चूज़ कर लेना है। यहाँ पे आपका नेम होना चाहिए जो आपका ओरिजिनल नेम है। इसके बाद यहाँ पे आपका डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए और यहाँ पे आपका जेंडर होना चाहिए, यहाँ पे आपका ईमेल आईडी होना चाहिए। इसके बाद दोस्तों आप किसके नाम से कंप्लेन दर्ज कर रहे हैं वो आपको यहाँ पे चूज़ करना है। इसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे फादर, मदर और अपने नाम पे कर रहे हैं तो यहाँ पे आप नीचे वाले पे क्लिक कर दें। इसके बाद फ्रेंड यहाँ पे आपको अपना पूरा एड्रेस जो आपके आधार कार्ड में है वो आपको यहाँ पे पूरा एकदम हाउस नंबर के साथ, पिन कोड के साथ, कंट्री के साथ आपको यहाँ पे आपका पूरा एकदम डिटेल्स होना बहुत ज़रूरी है। पूरा डिटेल्स भरने के बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना पड़ेगा। फिर से एक बार आपको बता देता हूँ, नहीं तो फिर आप लोग इस चीज़ को समझ नहीं पाओगे। देखो जैसे आप ओटीपी सबमिट करने के बाद आओगे तो यहाँ पे आपको टाइटल में मिस्टर मिसेस क्या है वो चूज़ कर लेना है, आपका फुल नेम रहेगा और यहाँ पे आपका डेट ऑफ बर्थ क्या है वो डाल देना है। यहाँ पे जेंडर चूज़ कर लेना है, यहाँ पे ईमेल आईडी आपको चूज़ कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे अपने नाम पे कर रहे हैं तो आपको वो चूज़ कर लेना है, किसी और के नाम पे कर रहे हैं तो उसका नाम डाल सकते हैं। House number, pin code, city सबको डाल के आपको सेव कंटिन्यू कर देना है। चलिए फटाफट हम डाल के करके आगे वाला प्रोसेस आपको हम बताते हैं। तो मैंने यहाँ पे सारा डिटेल्स को फिल कर लिया है। अब हम सेव कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे कुछ चीज़ें छूट गई है, इसे फिल करना बहुत ज़रूरी है।
तो यहाँ पे हम सेव कंटिन्यू कर दिए, सारा चीज़ फिल करके आपको भी ऐसे ही करना है, क्योंकि जो भी आप जानकारी फिल करेंगे आपके आईपी एड्रेस को ये लोग ट्रैक भी करेंगे इनके तरफ से। तो यहाँ पे फ्रेंड अब आपको नीचे वाले प्रोसेस में करना क्या है, अब यहाँ पे जो कंप्लेन कर रहे हैं वो कंप्लेन किस कैटेगरी का है, आपके संग किस तरह से फ्रॉड हुआ है, तो यहाँ पे दोस्तों आपको सिलेक्ट कर लेना है। अब आपके संग Online Fraud हुआ है तो अगर आपका फाइनेंशियल फ्रॉड हुआ है, बैंकिंग से लेकर ऐसी चीज़ें, Debit Card Credit Card, तो आप ए वाला दूसरा नंबर सेलेक्ट कर लेना। अगर दोस्तों आपके संग सोशल मीडिया जैसे मान लो व्हाट्सअप, फेसबुक ऐसा चीज़ हुआ है तो आप पहला नंबर कर लेना। अगर तो आपका जैसे कि और कोई चीज़ में हुआ है, बैटिंग किए हैं, तो आप इस चीज़ें अपना देख के कर सकते हैं दोस्तों। यहाँ पे कंप्यूटर सिस्टम और चीज़ें हैं, जैसे आपका कंप्यूटर हैक कर लिया गया या और कोई प्रॉब्लम से, तो आप यहाँ पे अपना जो है शूट कर चेक कर लेना क्या है। फिर आपको सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे टिक मार्क कर देना है। <coughs> फिर यहाँ पे आपको कैटेगरी है, सब कैटेगरी कंप्लेंट, इसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके संग फ्रॉड कैसे हुआ, देखो यहाँ पे लिखा है debit card, credit card, SIM swipe, किस तरह से फ्रॉड हुआ है। आप यहाँ आपको ई वॉलेट, मान लो अगर कोई वॉलेट से पैसा आपका डेबिट से पेटीएम वॉलेट हो गया, तो यहाँ पे आपको सारी ऑप्शन दिए गए हैं। तो आप यहाँ से अपना इंटरनेट बैंकिंग से या यूपीआई फ्रॉड से कैसे हुआ है, तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देख लेना है। इसके बाद फ्रेंड यहाँ पे आपको करना क्या है, जो भी आपके संग हुआ है आपको सिलेक्ट कर लेना है। मैंने यहाँ पे यूपीआई सिर्फ डाला है ऐसे दिखाने के लिए। मैं आपको सलाह दूंगा कि आप यहाँ पे यस कर देना। यस करने से क्या है कि आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, तो यूपीआई फ्रॉड किसके माध्यम से हुआ है और वॉलेट लिस्ट का यहाँ पे नाम आएगा, बजाज फिनसर्व, अमेजोन पे और धनी पे, फ्री चार्ज, गूगल पे, मुकी, अदर पेटीएम है, फ़ोन पे है, सबके यहाँ पे नाम आ जाएंगे फ्रेंड, समझे ना। तो आप यहाँ पे यस वाले ऑप्शन पे ही क्लिक करना, क्योंकि यहाँ पे मैंने बैंक फाइनेंस को सिलेक्ट किया है इसलिए दोस्तों ये ऑप्शन आ रहा है। दोस्तों आपको यहाँ पे यस कर देना है अगर आपके संग यूपीआई या credit card debit card fraud हुआ है, नो नहीं करना है तो आप यस करना। और यहाँ पे बैंक वॉलेट मर्चेंट आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है, कौन था एयरटेल पेमेंट बैंक, कौन सा बैंक था, वो स्मॉल फाइनेंस बैंक था, छोटा बैंक, बड़ा बैंक कौन था, यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो कोई भी बैंक आपको सिलेक्ट कर लेने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपके सामने जैसे कि account number, wallet number, merchant ID, UPI ID, आपके पास जो कुछ है यहाँ पे आपको डालना बहुत ज़रूरी है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे ट्रांजैक्शन, यूटीआर नंबर, ट्वेल्व डिजिट का यहाँ पे डालना पड़ेगा। यूटीआर नंबर मतलब समझ रहे हो ना, जो ट्रांजेक्शन होता है आप देखो एक्सप्लेन भी किया गया है, इस तरीके से होता है फ्रेंड, आपकी मेल पे मैसेज पे आता है और उसको आपको यहाँ पे डाल देना बहुत ज़रूरी है। अगर आप नहीं डालेंगे तो यहाँ पे आपका जो काम है वो नहीं हो पाएगा। इसके दोस्तों यहाँ पे आपका अमाउंट आपको फिल कर देना है दोस्तों, जैसे कि आपका अमाउंट कितना था, यहाँ पे आपका ट्रांजैक्शन डेट कौन सा था दोस्तों, यहाँ पे ट्रांजैक्शन डेट सेलेक्ट कर लेना। इसके बाद आपको यहाँ पे रेफरेंस नंबर, जैसे कि कोई रेफरेंस नंबर आप दे देना। यहाँ पे आपका टाइमिंग क्या था यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना, जैसे कि टाइमिंग यहाँ पे बताया गया है ना, तो इस पर क्लिक करोगे तो आपका टाइमिंग बताएगा क्या आपका टाइमिंग था, वो यहाँ पे आपको डाल देना। जो आपके पास नहीं है वो आप नहीं, नहीं डालना, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे दोस्तों यहाँ बताया गया है कि क्रेडिट ट्रांसफर ट्रांजैक्शन डिटेल्स यहाँ पे बताया गया है। तो यहाँ पे बैंक कौन सा है, आपका बैंक है, वॉलेट है, मर्चेंट है, कौन है, तो आप यहाँ पे अपना सिलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे लिखा गया है कौन था, यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर लेना है सामने वाले के पास। यहाँ पे आपको डेट, यहाँ पे अमाउंट, ट्रांजैक्शन डेट आपको सिलेक्ट कर लेना है दोस्तों, समझे ना। ये आपको डालने के बाद यहाँ पे ऐड मोर पे क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों जो आ, जो सामने वाला पर्सन था वो किस डेट पे उसके बारे में क्या है क्या नहीं है, यहाँ पे बताया गया है कि आप क्या उनके बारे में बताना चाहते हो। तो यहाँ पे टाइमिंग दिया गया है, कौन सा टाइमिंग था, हाउस टाइम क्या था। तो यहाँ पे दोस्तों आपको डिले, जैसे कि मान लो आप डिले कंप्लेन कर रहे हैं, मैंने पहले बता दिया था, उसके लिए माफ़ी चाहते हैं, वो डिले वाला यहाँ पे सिस्टम है फ्रेंड। तो यहाँ पे बताया गया है कि क्या आप रिपोर्ट टाइम से कर रहे हैं या आपने डिले किया। अगर आप रिपोर्ट एक मंथ या पंद्रह दिन बाद लेट कर रहे हैं तो यस कर देना कि भाई हम जो है लेट कर रहे हैं। अगर आप आज आज और कल में अगर फ्रॉड हुआ आपके संग तो आप यहाँ पे नो वाला ऑप्शन सिलेक्ट कर लेना, और अगर आप लेट कर रहे हो कंप्लेंट तो यहाँ पे यस कर लेना। जैसे यस करोगे तो यहाँ पे आपको रीजन देना पड़ेगा कि क्यों डिलीट कर रहे हैं। तो यहाँ पे सिलेक्ट करके किसके साथ फ्रॉड हुआ, email, Facebook, Instagram, Snapchat, Twitter, WhatsApp या वेबसाइट से यूट्यूब, किसके संग हुआ है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको ये सब चीज़ें बतानी पड़ेगी। अगर आप लेट से कर रहे हैं तो यहाँ पे लेट अगर नहीं कर रहे हैं, मान लो अगर आज एक दो दिन हुआ है तो आप नो ही छोड़ देना इस पर नो करने के बाद आपके संग के कैसे फ्रॉड हुआ, किसके साथ हुआ, कौन सा सोशल मीडिया था, तो यहाँ पे आप सिलेक्ट कर लेना जो आपके संग हुआ है। तो यहाँ पे अगर आप व्हाट्सअप से हुआ है तो मान लो अगर व्हाट्सअप से हुआ है या यूट्यूब से हुआ है, जिसके संग हुआ है, अगर इसमें से कुछ नहीं है, अगर अदर है फ्रेंड, तो यहाँ पे दोस्तों अदर में आपको अदर मीडिया का यहाँ पे लिंक या नंबर आपको देना पड़ेगा। तो यहाँ पे मान लो फॉर एग्जांपल अगर व्हाट्सअप से हुआ है फ्रेंड, तो यहाँ पे फ्रेंड आपको उसका व्हाट्सअप का नंबर देना पड़ेगा। आपके पास दोस्तों अगर कोई डॉक्यूमेंट है, मान लो व्हाट्सअप का स्क्रीनशॉट कुछ भी है फ्रेंड, तो चूज फाइल पे क्लिक करके आपको अपलोड करना पड़ेगा, फिर यहाँ पे ऐड करना पड़ेगा, आपका हो जाएगा। और यहाँ पे आपको दोस्तों अपने बारे में बताना पड़ेगा, हिंदी इंग्लिश जो भी आपको आता है यहाँ पे आपको लिख के बताना पड़ेगा कि आपके संग कैसे फ्रॉड हुआ, कब हुआ, क्या टाइमिंग था, क्या डेटा था। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे बता देना बहुत ज़रूरी है। बता दोगे तो इसके बाद बताने के बाद फिर आपको यहाँ पे सेव कंटिन्यू करके नेक्स्ट करना पड़ेगा। तो हम यहाँ पे सारा इंफॉर्मेशन आपको बता ही दिए, फिल करने का तरीका बता दिए। नहीं समझ में आएगा तो मुझसे आप कमेंट या ईमेल में पूछ सकते हो। तो फटाफट हम फिल करके आपको आगे वाला प्रोसेस हम बताते हैं। तो जैसे आप पूरा इंफॉर्मेशन फिल करके नेक्स्ट करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पे अगर आपको सामने वाला जो पर्सन है जो आपके संग फ्रॉड किया है, जिसके पास पैसा आपका रॉन्ग गया है, उसके बारे में अगर आपको जानते हैं <clears throat> तो उसका नाम यहाँ पे लिख दीजिए अगर आपको पता है तो। और उसका कुछ भी आपके पास है, bank account, driving licence, email, mobile number, PAN card number, voter ID, कुछ भी है, अदर में कुछ भी है तो यहाँ पे आप उसका डाल दें, नहीं है तो छोड़ दें। और इसके बाद जो है यहाँ पे आपको ऐड करना पड़ेगा। और अगर उसका आपके पास फोटो है, उसका कोई वैलिड डॉक्यूमेंट है तो आप यहाँ पे चूज फाइल करके आप अपलोड कर दें। अगर आपके पास उसका एड्रेस है तो यहाँ पे एस करके आप यहाँ पे एड्रेस भी आप यहाँ पे डाल दें। अगर आप ये सब कुछ डालने के बाद आपको फिर सेव जो है करना पड़ेगा, सेव नेक्स्ट करना पड़ेगा, तो आपका नेक्स्ट पेज पे जाएगा। तो ये सारी चीज़ आपको फिल यहाँ पे करना पड़ेगा। तो फटाफट फिल करके आगे हम बढ़ते हैं। जैसे आप नेक्स्ट करेंगे तो आपके सामने लास्ट वाले पेज पे जाएगा। यहाँ पे आपको अपना एक डॉक्यूमेंट को अपलोड करना पड़ेगा, चाहे पैन कार्ड चाहे आधार कार्ड, कुछ भी यहाँ पे आपको अपलोड करना पड़ेगा। और यहाँ पे चूज फाइल पे क्लिक करोगे तो आपके गैलरी में लेकर जाएगा। और फिर आप यहाँ पे अपलोड करने के बाद फिर यहाँ पे आप यहाँ पे अपना चेक कर लें आपने क्या क्या फिल किया है, सही सही आपको यहाँ पे एड्रेस अपना मिला लेना है। और इसके बाद आपको सेव प्रीव्यू पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपका नेक्स्ट पेज पे जाएगा, वहाँ पे आपको अपना डिटेल्स को फिर से प्रीव्यू करके सबमिट कर देना है। आपको एक आ, मिल जाएगा रेफरेंस नंबर, उससे आप ट्रैक कर पाओगे। और आपके ईमेल पर एक पीडीएफ भी आएगा, आपने क्या फील किया है सब कुछ वहाँ पे आपको दिखेगा। तो इस तरीके से आप कंप्लेन कर सकते हैं। अगर वीडियो में कुछ चूक हुई हो, भूल हुई हो, उसके लिए माफ़ी चाहते हैं। मैंने सब कुछ बताने की कोशिश किया है। किसी को समय ना आए तो वो मुझसे ईमेल या जो है कमेंट में पूछ सकता है, मैं उसकी पूरी हेल्प करूंगा। वीडियो कैसा लगा वीडियो को लाइक करना, दोस्तों में शेयर कर देना, मन में कोई भी सवाल है तो कमेंट कर देना। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।